Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC ने second round के लिए Seat Matrix जारी कर दिया है और उसमें क्लियर सीट्स का भी हमें पता लग गया है कि second round के लिए कितने सीटें वैकेंट हैं, कितने परसेंट seat वैकेंट हैं, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। टोटल सीट्स के बारे में वीडियो में बताऊँगा, पिछले साल कितने परसेंट सीट्स वैकेंट रही थी, इन सबको देखते हुए second round की कट ऑफ क्या रह सकती है, इस बारे में भी मैं आपको कैटेगरी वाइज कट ऑफ बताऊँगा। first round की कट ऑफ हमने बोला था 615, साथ में ये वर्ड भी बोला था कि ये 618 तक जा सकती है। ये वीडियो चैनल पे पड़ा हुआ है, आप सुन सकते हैं। तो 618 कट ऑफ वो रही है और बाकी कैटेगरी की कट ऑफ जो हमने प्रेडिक्ट की थी तकरीबन वही रही है। तो second round की कट ऑफ भी वही जाने की पॉसिबिलिटी है जो इस वीडियो में हम प्रेडिक्ट करेंगे। पहले मैं आपको पूरा ये आइडिया बता देता हूं कितनी सीटें, कितने परसेंट सीटें आई हैं second round के लिए। अब इसमें आपको mcc.nic.in की वेबसाइट पर विजिट करना है। जैसे ही विजिट करेंगे आपको Seat Matrix round टू के लिए न्यूली seat एडेड दिखाई देगी, इसके बाद क्लियर seat दिखाई देगी और वर्चुअल सीट्स दिखाई देंगी। ये वर्चुअल सीट्स क्या हैं इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। तो सबसे पहले एक बार डाटा देख लेते हैं। first round में जो कॉलेजेस थी वो टोटल कॉलेजेस थी 373, यानी कि गर्ल्स कैंडिडेट्स के लिए ये 373 कॉलेजेस थी और बॉयज कैंडिडेट के लिए 370 सीट कॉलेजेस थी, यानी कि तीन सीट्स गर्ल्स कैंडिडेट्स के लिए थी। टोटल, टोटल इन 373 में जो सीटें थी 10,149 सीट्स थी first round के लिए MBBS की। अब second round के लिए जो क्लियर seat है, यानी बिल्कुल खाली सीट्स हैं second round के लिए, वो six hundred, six thousand eight hundred twenty five seats हैं। इसमें जो नई seat ऐड हो रही है जो first round में नहीं आई थी वो 125 सीट्स आई हैं। टोटल अगर हम देखते हैं तो 6,950 सीट्स MBBS की हमें second round में देखने को मिलेंगी, यानी कि इन सीट्स पर second round में MBBS में admission होगा। अब वर्चुअल वैकेंसी देखें तो 2338 वैकेंट हैं, यानी वर्चुअल वैकेंसी वो होती है कि इन पर कैंडिडेट ने ज्वाइन तो कर लिया है लेकिन अपग्रेड का ऑप्शन ऑप्ट किया है। अपग्रेड का ऑप्शन मतलब इनकी seat अपग्रेड होगी तो ये नई seat में यहां से क्लियर वैकेंसी से एक seat लेंगे और वर्चुअल वैकेंसी से एक seat खाली कर देंगे तो ये क्लियर वैकेंसी में आ जाएगी, यानी कि इस वैकेंसी पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उनको अगर seat अपग्रेड होती है तो वो अपने वाली seat छोड़ते हैं उसमें, तो ये वर्चुअल seat से कोई फर्क नहीं पड़ता। ये 2338 सीट्स हैं।
986 ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने अपग्रेडेशन ऑप्ट नहीं किया है, उन्होंने बिल्कुल ही admission ले लिया है। ये सीटें बिल्कुल भी वैकेंट नहीं है इसमें। तो टोटल जो वैकेंट seat है 6950 सीट्स है। अगर हम first round से second round का परसेंटेज देखें इसमें क्लियर वैकेंसी में, तो 67 सीट्स वैकेंट हैं, 67% सीट्स वैकेंट हैं second round के लिए। पिछले साल 65% सीट्स वैकेंट थी, अब की बार 67% सीट्स वैकेंट हैं second round के लिए। अगर इसमें न्यूली seat एडेड कर देते हैं तो ये 69% seat वैकेंट रह के आ जाती है second round के लिए। तो ये खुशी की बात है, पिछली साल से ज्यादा सीटें वैकेंट होके आएँगी, आ रही हैं, इस राउंड में आई हैं और हर साल इतनी सीटें ही वैकेंट होके आती हैं। एक बार 2021 में ये सीटें 70% वैकेंट होके आई थी और पिछली बार 65% seat वैकेंट थी, इस बार 67% seat वैकेंट है। तो ये तो वैकेंट seat का मैंने बता दिया है आपको। अब एक बार हम ये तो सीटें MBBS की हैं, यानी कि MBBS के अंदर सिर्फ 33% कैंडिडेट्स ने ही ज्वाइन किया है, 67% अभी भी second round के लिए seat वैकेंट है ओपन और all india quota के लिए MBBS course के लिए। अब बात करते हैं डीम्ड की। डीम्ड में पिछली बार की तरह इस बार भी 70% सीट्स ज्वाइन हो चुकी हैं, सिर्फ 30% seat ही वैकेंट है, यानी कि first round के लिए ये 8396 सीट्स थी। अभी जो वैकेंट seat बची है 2521 सीट्स बची हैं इसमें, यानी कि 30% seat वैकेंट है, 70% सीट ज्वाइन हो गई है डीम्ड के MBBS में। bds की बात करें all india quota की, तो all india quota और ओपन में bds में 549 सीट्स अभी वैकेंट हैं, 10% सीट्स ही ज्वाइनिंग हो पाई है, अभी 90% सीट्स वैकेंट हैं। मैं आपको इस वीडियो को फिर से समराइज करवा देता हूं। first round में जो सीटें थी वो 10,149 सीट्स थी और second round के लिए 67% सीट्स अभी वैकेंट हैं। एडेड seat जोड़ते हैं तो 69% seat अभी वैकेंट है, यानी कि 33% ज्वाइनिंग हो पाई है। अभी यार 67 परसेंट सीट्स वैकेंट हैं। अब अगर इतनी सारी सीट्स वैकेंट हैं तो कट ऑफ़ क्या रहेगी second round की? तो second round की कट ऑफ़ मैं आपको बता देता हूँ, यूआर कैटेगरी की 612 है, ओबीसी की 611, ईडब्ल्यूएस की 607, एससी की 490, एसटी की 460 कट ऑफ़ रह सकती है second round में। ये हमने 610 बताई थी पहले Result आते ही, वो 610 चली जानी थी, यूपी के 13 कॉलेजेस ऐड हो जाते तो। इस बार यूपी के 13 कॉलेजेस अभी ऐड हुए नहीं हैं, तो ये कट ऑफ़ 612 जा सकती है। OBC 611, SC 490, EWS 607, ST 460 जा सकती है। 612 हमारा ये प्रेडिक्शन सही हो सकता है, ये हम मान के चल रहे हैं पिछले सारे प्रेडिक्शन से। पिछले साल भी हमने एक्यूरेट कट ऑफ़ बताई थी और इस बार भी first round में एक्यूरेट ही गई है। हमने बोला था 618 कट ऑफ़ जा सकती है, कट ऑफ़ बताई थी 615, लेकिन जा सकती है 18 तक, 18 तक ही गई है वो। तो ये जानकारी थी कट ऑफ़ के बारे में और Seat Matrix के बारे में जो अभी seat वैकेंट होके आई है। इस प्रकार के वीडियोज हम लेके आते रहते हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।